लबों पे आते आते कब मजबूर हो जाए। कोई तो हो जो थके पंखों को उड़ान दे। वो कौन है जो आशाओं को नई पहचान दे।
दुष्ट काल की दाल गले ना कोई माया जाल चले। है जवाब तू कर सवाल नौ ग्रहों की सीधी चाल चले।
दुष्ट काल की दाल गले ना कोई माया जाल चले। है जवाब तू कर सवाल नौ ग्रहों की सीधी चाल चले। बेबस होकर मत सिसक तू, उठ खड़ा हो मत हिचक तू। बेबस होकर मत सिसक तू, उठ खड़ा हो मत हिचक तू। संकट का अब शीश कटेगा, आशाओं में जरा महक तू। संकट का अब शीश कटेगा, आशाओं में जरा महक तू। बस अब दुख और नहीं, बस अब दुख और नहीं, बस अब दुख और नहीं। सूर्य अपना तेज दो, चंद्र शीतल कर दो मन, बृहस्पति धन का वर दो, बुध दे दो स्वस्थ तन। शनिदेव की छाया सुखमयी, शुक्र की हर पल दया रहे, राहु केतु करुणा बरसाए, घर खुशियों से भरा रहे। मंगलम मंगल रहे, सब ग्रहों में देव कृपा रहे। मंगलम मंगल रहे, सब ग्रहों में देव कृपा रहे। मंगलम मंगल रहे, सब ग्रहों में देव कृपा रहे।
इसमें समाया बीता हुआ कल, वर्तमान और भविष्य है।
ये वशिष्ठ ज्योतिष है, ये वशिष्ठ ज्योतिष है।
जिसने जाना मेरा मर्म को गुरु जिसे हर जन कहे, एक गुरु सौ कष्ट हर ले, एक गुरु सौ ज्ञान है। गुरु वशिष्ठ गुरुदेव है, सुख की ये पहचान है। गुरु वशिष्ठ गुरुदेव है, सुख की ये पहचान है।
बस अब दुख और नहीं।
जय माता दी।
जय माता की, खुश हैं दाता, सदा सुखी रहो बेटा।
गुरुदेव, इंसान मेहनत करता है, एक आलीशान सा, एक प्यारा सा अपना लिए घर बनाता है, लेकिन जैसे ही उस घर में वो व्यक्ति प्रवेश करता है, हम देखते हैं कि बहुत सी मुसीबतें जो हैं उसके जीवन में आ जाती हैं।
हम्म हम्म।
ऐसा किन ग्रहों के कारण होता है?
बेटा मकान जनरली गृह प्रवेश के बाद, नहीं तो बहुत सारे केसेस तो ऐसे भी हमारे पास आते हैं कि जैसे ही मकान बनाना शुरू किया उसके बाद में किसी के यहाँ बीमारियों का तांता लगने लगता है, किसी के कामकाज खराब होने लगते हैं, और करते करते ऐसे हालात तक भी पहुँच जाते हैं कि मकान कंप्लीट करने में ही बहुत दिक्कत आती है। एंड में आकर के ये हालात हो जाते हैं कि प्लस्तर करवाने के लिए और दरवाजे लगवाने तक के लिए पैसे नहीं होते, समझ गए। और जहाँ पर शनि का बहुत ही घातक रूप होता है वहाँ पर <clears throat> तो परिवार के अंदर किसी न किसी की मृत्यु तक भी संभव हो जाती है, समझ गए।
जी।
ये हालात होते हैं। <coughs> और ये सब कुछ जन्म कुंडली के अंदर लिखा हुआ आता है कि आप मकान नहीं बना सकते, बनाएंगे तो क्या क्या नुकसान हो जाएंगे, समझ गए। ये सदा से रहा है। आप में से ही बहुत सारे लोग ऐसे होंगे बेटा जिनके साथ ये घटित भी हो चुका होगा, समझ गए।
जी।
तो ये लोग खास तौर पे एक बात खास तौर पे समझ लें कि शनि जन्म कुंडली के अंदर खराब है। अब ऐसी अवस्था के अंदर मकान बनाना तो बहुत बड़ी बात है, मकान खरीद करके उसके अंदर जाना ये तो बहुत बड़ी बात है। अगर किसी ने ये भी कह दिया ना कि वास्तु ठीक करा लो और उसके लिए तोड़फोड़ घर में करवा ली, तो बेटा ये तब भी बुरे हो जाते हैं। इसका मैं एक एग्जाम्पल देता हूँ।
जी।
मेरे एक बहुत अच्छे क्लाइंट हैदराबाद के अंदर रहते थे, तो मैं तिरुपति बालाजी जब भी जाता था तो वो मेरे लिए खास अरेंजमेंट वो भी किया करते थे। तो वो मेरे क्लाइंट थे, सब ठीक है, लेकिन मेरे से मिलने की बात यह है बेटा साल के अंदर दो बार आदमी मेरे से मिल लिया तो बहुत बड़ी बात हो जाती है, ठीक है।
जी गुरुदेव।
तो बीच बीच में छोटी छोटी दिक्कतें होती है, तो एक उनका जानकार गया, वो जानकार था हमारे संस्थान के साथ ही जुड़ा हुआ यहाँ का चलना।
उसने जाकर के उनको कहा कि ये वास्तु का ये वाला हिस्सा ख़राब है और ये ठीक करवा लीजिए। बेटा उन्होंने जैसे ही वो दीवार तोड़ी, वो पिछले छः साल से अपने दोस्त के यहाँ किराए पे रहते थे, दोस्त के यहाँ। जैसे ही वो दीवार तोड़वा के घर पहुँचे तो घर जाते दोस्त ने कहा भाई एक हफ्ते के अंदर मेरा घर खाली कर दे, मेरे को बहुत ज़रूरत है। उसने कहा ये क्या हुआ, ये तो मेरा दोस्त भी है, सब कुछ ही, एक हफ्ते में घर खाली करने को क्यों कह रहा है?
जी।
वो नहीं बताया। अगले दिन अपनी फैक्ट्री के अंदर गया, जाकर के देखा सारी लेबर ने स्ट्राइक कर दी। ठीक है, उधर से वो टूटा। तीसरी तरफ उसका पार्टनर अचानक एक हफ्ते बाद उसे कहता है, कहता भाई मैं तो कंगाल हो गया, जो मैंने आठ करोड़ रुपए तुम्हारे देने थे वो मेरे पास नहीं है। वो आदमी एकदम से भागा आकर के यहाँ बैठ गया। दो दिन यहाँ पर बैठा रहा वो, क्योंकि मैं कहीं बाहर था। तीसरे दिन मैं आया तब वो मेरे को मिला, कहता ये क्या हो गया मेरे साथ गुरुजी? हम्म, मैं बेटा ऐसा तो हो ही नहीं सकता तेरे, क्योंकि सारे मैं उपायों को जानता हूँ जो तूने किए, मैं सच सच बता तूने क्या किया। अब वो डर के मारे बोले भी ना। तो उसने बाद में बोला, मैं कहा देख अगर तू नहीं बोलेगा नुकसान तेरा है।
जी।
तो उसने बताया, एक मेरे यहाँ के एक वर्कर का भी नाम लिया और उसने कहा वो आए थे और उन्होंने कहा ये तो ये दीवार तोड़वा दे और ये गद्दी यहाँ से हटा दो। कहता मैंने जैसे किया ये सब कुछ मेरे साथ घटित हो गया। समझ गए ना?
जी।
मैं कहा जब पागल तेरे को मैं एडवाइस देता हूँ, मैं तेरे को बताता हूँ, तेरे को दूसरे किसी से एडवाइस लेने की ज़रूरत क्या थी? लेकिन इसके पीछे मंशा क्या होती है, आदमी का जितना सही चल रहा होता है ना उससे सेटिस्फाई नहीं होता, उसको उससे ज़्यादा चाहिए और ज़्यादा चाहिए। ये इंसान की एक फितरत ही है।
जी।
तो इस चक्कर में उसने किया। उसके बाद अनु मुझे आठ महीने लगे उसकी वो सारी मुसीबत को कंट्रोल करने में, और आठ महीने बाद जाकर के वो जितना पहले था उस लेवल पे आया। समझ गए? तो ये तो तब था कि अगर मैंने इलाज कर दिया।
जी।
अगर बेटा किसी को सही समय पे ये शनि खराब का इलाज ना ना मिले और वो मकान में तोड़फोड़ कर बैठा हो, मकान बना बैठा हो, तो बेटा ज़िंदगी के पाँच पाँच दस दस साल ख़राब हो जाते हैं और आदमी इतनी देर की मेहनत से पीछे चले जाता है जो उसे वापस दोबारा चढ़ाई करनी पड़ती है। समझ गए?
जी।
तो ये शनि का बड़ा ख़राब रूप होता है। लेकिन अगर अब तुमने पूछ ही लिया है तो जिनके साथ अभी ऐसा हो रहा है, जो मकान बना के हटे या रिपेयर करवा के हटे और उनके साथ बुरा शुरू हो गया, चाहे बीमारी की तरफ से, चाहे पैसे की तरफ से, चाहे घर के क्लेश की तरफ से या कोर्ट कचहरी की तरफ से, जिनके साथ भी शुरू हो गया बेटा उनके लिए उपाय, वो उपाय है तरतालीस दिन चार मुट्ठी साबुत बादाम लेकर के दान दो किसी को भी, और सताईस शनिवार तवा चिमटा या अंगीठी किसी गरीब को दान दो।
जी। जी।
एक तो ये उपाय हो गया। दूसरा है हर पहले बारह दिन लगातार दूध में हलवा बनाकर मंदिर चढ़ा करके वो बांट दो, और उसके बाद हर मंगलवार को दूध में हलवा बनाकर मंदिर चढ़ा करके बांटना ही बांटना है। इसके पीछे लॉजिक क्या है, अब मैं एस्ट्रोलॉजरों के लिए बताता हूँ।
जी।
शनि खराब हो तो बेटा बुध खराब हो जाता है। बुध हमारे शरीर की नसें, हमारा दिमाग और बिजनेस, ये सब बुध में ही आता है। तो बुध और शनि का मिश्रित उपाय कौन सा हो गया? साबुत बादाम, जिसके अंदर होल है यानी कि खोखलापन है, अंदर उसके गिरी है और बाहर से वो सख्त है, बिल्कुल शनि की जैसी कीकर की त्वचा भी होती है वैसे वह बादाम भी सख्त होता है। तो वो शनि और बुध का मेल हो गया, तो शनि और बुध का ये मिश्रित उपाय हो गया, बादाम वाला दान देना।
जी।
जब भी शनि और बुध खराब होते हैं तो बेटा सबसे पहले चंद्र और मंगल को खराब करते हैं। खराब शनि हमेशा मंगल के रूप में फल देता है, इसीलिए जिनका शनि खराब होता है बेटा उनका खून खराब होकर के उनको बीमारियां देता है, नसें खराब होकर के उनको बीमारियां देती है। तो बुध का उपाय हो चुका मंगल को यहाँ ठीक करने के लिए, ठीक है। मंगल को ठीक करने के लिए हमने हलवा बनाना शुरू किया, लेकिन दूध डाला, क्योंकि जो शनि फल देता है वही चंद्रमा फल देता है, जो चंद्रमा फल देता है वही शनि फल देता है, समझ गए? इसीलिए दूध साथ में मिक्स कर दिया। तो दूध में हलवा बना करके जब हम मंदिर चढ़ा करके बांटेंगे, इधर से दान करने से चंद्र मंगल ये अच्छे होते जाएंगे, दान करने से शनि और बुध ये हमारी जिंदगी में से निकल जाएंगे, जो उनका बुरा बनाया था खत्म हो गया, बाकी के ग्रह स्टेबल रह करके हमारी जिंदगी तो चला सकते हैं ना, ठीक है।
जी। हम्म। हम्म।
तो बेटा इससे सही मायने में उन सब का इलाज हो जाएगा जिनको इस तरह की तकलीफ अपने जीवन के अंदर भोगने को मिल रही है, ठीक है।
जी। दर्शकों, यहाँ मैं आपको एक और बात ज़रूर बताना चाहूँगी कि बहुत बार लोग कहते हैं हम बहुत मेहनत करते हैं और फिर भी पैसा जो है हमारे हाथ में नहीं रुकता है, हम दिन ब दिन गरीब होते जा रहे हैं या हमारे पास पैसा नहीं है। तो मैं यहाँ आपको बता दूँ कि अगर आपके पास पैसे नहीं हैं, जी हाँ, अगर आपके पास पैसे नहीं हैं और आप अपने बारे में कुछ जानना चाहते हैं तो आप घबराएं नहीं, आप हमारे संस्थान में आएँ या हमारे ज्योतिष आचार्य आपको सब कुछ बताएंगे बिल्कुल फ्री में। तो दर्शकों, सब कुछ तो देते हैं गुरुदेव हमें, सिर्फ थोड़ी सी मेहनत, थोड़ी सी कोशिश तो हमें भी करनी है। अ, मैं ये जानना चाहती हूँ कि जब हम बच्चे की या अपनी लाल किताब अमृत वशिष्ठ ज्योतिष बनाते हैं तो क्या ये भी लिखा होगा कि आपका बच्चा जो है इस तरह का व्यवहार करेगा, वो इस तरह से छोड़ के चला जाएगा, अपनी मर्जी से शादी करेगा?
बेटा इसके अंदर क्या है मैं तुम्हें बताता हूँ। घर से भागने का जिक्र कभी भी लाल किताब अमृत में नहीं आएगा, वशिष्ठ ज्योतिष में नहीं आएगा।
जी।
उसके अंदर जिक्र क्या आता है, जब किसी का विदेश का योग हो तो हम कहते हैं घर से दूर जाने के योग हैं, ठीक है, एक वो चीज आएगी जो कि इस बच्चे की कुंडली में बिल्कुल नहीं आएगी, समझे?
जी। जी। जी।
क्योंकि इसके वो कब आता है, जब जन्म कुंडली को तीसरा नौवां बारहवां घर लगा हुआ होता है तब आता है, ठीक है, पॉजिटिव ग्रह लगा के रखे तो।
जी।
और दूसरा क्या होता है, जब भी जन्म कुंडली के अंदर ऐसे योग आ जाए जिसके अंदर माता पिता का सुख, भाई बहन का सुख, परिवार का सुख खत्म होना हो, समझिए ना, और जिस घर के अंदर वो ग्रह खराब होकर के बैठा हुआ है, जिसका कि ये समय आया हुआ है, उस ग्रह से घर से संबंधित सारे सुखों को उसने खत्म करना होता है।
हम्म।
तो इसकी कुंडली में लॉजिकली क्या हुआ, लगन में बैठे हुए शनि और केतु राहु पे दृष्टि डाल रहे हैं, जिसके कारण पिता और भाई का सुख खराब हो गया, यानी कि पिता और भाई के साथ बनेगी नहीं। अगर ये बच्चा घर पे भी रहा तो पिता और भाई को वैसे ही जिंदगी के अंदर बहुत बड़ी मुसीबतें आएंगी, नंबर एक, ठीक है।
जी।
पिता बीमार भी हो सकते हैं, भाई को कोई तकलीफ हो सकती है, ठीक है। तो अब ये गया, यानी कि पिता भाई का सुख उसने स्वेच्छा से खराब कर लिया। दूसरा, शुक्र का पितृ शाप मैंने बनाया और शुक्र बैठा चौथे घर में, जिसमें कि परिवार कुनबा इकट्ठा नजर आता है, सुख शांति नजर आती है। चौथा घर इस चीज का होता है, तो इसके पास से इसका घर ही छुड़वा दिया और बच्चा भाग गया घर से, ठीक है।
जी।
ये वाले हालात बने हैं इसके। अगर ये बच्चा अभी भी अपनी जन्म कुंडली यहाँ डाले एस्ट्रोसाइंस डॉट कॉम पे, तो उसके अंदर साफ साफ तौर पे लिखा हुआ आएगा कि ये घर वालों के साथ सुख किस कारण खराब हो गए।
हम्म।
साफ लिखा होगा कि विपरीत लिंगी के चस्के के कारण तुम अपनी जिंदगी खराब करोगे, ये शब्द उसके अंदर लिखा आएगा, समझ गए ना, घर से भागने वाला शब्द नहीं लिखा आएगा।
जी।
तो बेटा मैंने ये चीज, एक एक चीज अपनी, अपना एक्सपीरियंस बेटा सारे का सारा मैंने लाल किताब हमने वशिष्ठ ज्योतिष के अंदर डाला है। मेरे भोलेनाथ की कृपा से, मेरी माता रानी के आशीर्वाद से आज मैं इतना सक्षम हो गया हूं कि आपके जीवन के अंदर चल रही एक एक समस्या को लिखित रूप में मैं आप तक पहुंचा रहा हूं। और अभी तक वर्ल्ड के अंदर एक एस्ट्रोलॉजर ऐसा नहीं है जो आपकी समस्याएं डेट वाइज आपको लिखित में दे सके।
जी।
और ये काम मैंने आपके लिए कर दिया है और मेरे परमात्मा ने मुझसे ऐसा करवाया ताकि आप सब लोगों का दुख वाकई में दूर हो सके।
बहुत से एस्ट्रोलॉजर के साथ मैं भी काम कर चुकी हूँ, मैं उनका इंटरव्यू ले चुकी हूँ, लेकिन आ, समझ में नहीं आ रहा इसे कैसे बोलूँ, क्योंकि बहुत कम होता है कि लोग जो है इतनी दूर दूर से जो है मैसेज करते हैं।
हम्म
जैसे पाकिस्तान से हमें आया और वो भी आ, मतलब एक अलग रिलीजन है और वो भी हमारे ऊपर विश्वास करते हैं, आपके ऊपर विश्वास करते हैं। तो मुझे मतलब जब मैं ये पढ़ती हूँ, क्योंकि बहुत से लोगों के आते हैं, तो ऐसा लगता है कि जो आपने जो एक बीड़ा उठाया था कि लोगों का दुख कम करना है, लोग हमारे साथ जुड़ रहे हैं, मतलब दूसरे रिलीजन भी जो है वो साथ आ रहे हैं, तो बहुत अच्छा सा लगता है।
बेटा इस धरती के ऊपर ये रिलीजन हम लोगों ने बनाया है, परमात्मा ने तो एक ही रिलीजन बना के भेजा, वो होता है इंसानियत।
जी जी।
इस बात को समझो।
जी।
मेरे लिए बेटा हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, जैन या कोई भी और, मुझे इस चीज़ से नहीं मतलब, मेरे पास जो आता है मैं उसे गले लगा के मिलता हूँ, समझ गए ना।
जी।
कोई भी इंसान का अगर सर दर्द होता है तो बेटा उसको वैसी ही फील होती है जैसे दूसरे वाले को होती है। किसी को कमाई नहीं होती तो वही दुख दूसरे इंसान के घर में महसूस होते हैं, दूसरे धर्म वाले इंसान के घर में होते हैं, वही दुख उसके घर में होते हैं।
जी।
जब घर में कलेश होता है तो वो इस धर्म वाले के भी वैसा ही फील करते हैं, उस धर्म वाले भी वैसे ही फील करते। तो बेटा सबकी फीलिंग्स सेम है, सबके दुख सेम है। जैसे जब कोई बीमारी आती है बेटा, हर कोई एक हॉस्पिटल के अंदर हर धर्म का आदमी तुम्हें मिल जाएगा अपना इलाज करवाते हुए।
जी।
तो बेटा ये भी तो नसीब का हॉस्पिटल है, ये नसीब का हॉस्पिटल है और इसके अंदर हर धर्म वाला जो भी नसीब का बीमार है बेटा उसका स्वागत है। यहाँ आए और अपने उपाय करके अपने नसीब को स्वस्थ बना के अच्छा खासा पहलवान बना के निकल के जाए। समझिए ना?
जी।
बस हमारी यही थॉट है, यही हमारी थिंकिंग है। हमें बेटा एक इंसान से मतलब है और जब इंसान सामने हो तो हमें इंसानियत दिखानी ही पड़ेगी। अगर मैं ज्ञानी हूं तो बेटा मेरे को जात बिरादरी से कोई मतलब नहीं, मेरे को सिर्फ इंसान से मतलब है। इंसान आए, अपना इलाज करे, हंसते खेलते अपने घर जाए और अपना जीवन अच्छी तरह से बिताए, बस यही हमारा ध्येय है। ठीक है।
गुरुदेव, एक अपना खुद का एक्सपीरियंस मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगी। आप हमेशा कहते हैं कि कुत्ता पाले।
हाँ। हम्म।
आ, मेरे जो हस्बैंड हैं वो आ, एक ब्लैक डॉगी था, आ, बाहर से ही था, स्ट्रीट डॉग था, उसको वो हम दूध देते थे, रोज़ वो आता था दूध लेने के लिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप विश्वास नहीं करेंगे कि हमने दो महीने तक उसको दूध दिया और एक दिन हमें पता चला कि रोड पर उसका एक्सीडेंट हो गया है, वो मतलब वो मर गया है।
हम्म।
तो मेरी मदर इन लॉ ने कहा कि ये कोई कष्ट था जो तुम्हारे ऊपर आने वाला था, जो उस, उस डॉगी ने हर लिया।
हम्म।
क्या वाकई इसमें सच्चाई थी?
बेटा कुत्ते को ना दरवेश माना जाता है और तुम किसी भी शक्तिपीठ पे जाकर के देख लो, वहां गेट के ऊपर दो मूर्तियां लगी होती हैं। एक होती है बेटा हनुमान जी की और दूसरी होती है बटुक भैरव की।
जी।
और जो बटुक भैरव होते हैं उनके साथ में कुत्ता जरूर होता है। एक काल भैरव होते हैं, एक बटुक भैरव होते हैं।
जी।
जैसे एक शनि शुभ होता है और एक शनि अशुभ होता है, समझ गए? भैरव ही शनि है, तुम सीधे तौर पर यह समझ लो, ठीक है। कुत्ता शनि का शुभ रूप वाला है, यानी कि बटुक भैरव है वो, ठीक है, उनका कारक। जब कुत्ता घर पे होता है तो उसके शरीर से निकलने वाली जितनी एनर्जी है बेटा वो इंसान को स्वस्थ रखने के लिए बहुत जरूरी है। और बहुत सारे लोग तो इसलिए कुत्ता नहीं घर पे रखते कि वो बीमार हो जाएंगे। मैं पिछले दिनों में अखबार पढ़ रहा था कि उसके अंदर अमेरिका के अंदर एक रिसर्च हुई जिसके अंदर बताया गया कि घर के अंदर कुत्ता अगर रहता है तो किसी को डिप्रेशन नहीं आता, उसको बीमारियां कम लगती हैं, ये होता वो होता है। मैं कहा ये देखो ये डॉक्टरों का हाल है।
कि डॉक्टर ही मना करते हैं कि कुत्ता मत रखना, इन्फेक्शन लग जाएगा, तुम्हारे घर में छोटा बच्चा है, और दूसरे उन्हीं डॉक्टरों के साइंटिस्ट ये कह रहे हैं कि कुत्ता रखने से ये हो रहा है। ये मैं कहा ये बातें तो अब हो रही है, हम तो हजारों साल पहले से जानते हैं कि कुत्ता घर पे रखने से बहुत फायदा होता है, समझ गए ये चीज।
जी।
और ये सच्चाई है बेटा कि कुत्ता रखवाया ही इसलिए जाता है कि अगर घर के किसी मेंबर के ऊपर कोई कुदरती आपदा आने वाली है, बीमार होने वाला है या कोई मौत का योग बनने वाला है, तो कुत्ता वाकई में अपने ऊपर लेकर के उसे टाल देता है। और ऐसा कुत्ता रियलिटी में बेटा जन्म मरण से छुटकारा पाके सीधे प्रभु चरणों में विलीन हो जाता है और उसको मोक्ष मिल जाता है। तो ऐसे कुत्ते भी स्वयं ऐसी जगह ढूंढ रहे होते हैं जहां जाकर के पले और वो अपने मालिक की एक समस्या अपने ऊपर ले जाएं और वो मोक्ष को प्राप्त हो जाएं। बेटा ये उनके समाज की भावना जो आप नहीं जानते। एक तो ये चीज। अब मैं तुम्हें एक और एग्जाम्पल बताता हूं।
जी।
मैंने एक कुत्ता पाला तो मेरे आसपास सोसाइटी के अंदर कईयों ने पाल लिए। मेरा दूसरा आया और पाल लिए। तीसरा कुत्ता मैं लेके आया, क्योंकि तीन कुत्ते मैं पाल रहा था। तो बेटा आज की डेट में सुबह के वक्त में इतने लोग सैर करते नहीं नजर आते जितने कुत्ते हमारे यहाँ <laughs> सैर करते नजर आते हैं सोसाइटी के अंदर। कारण क्या? उसके बाद एक दिन मैं बैठा हुआ था पार्क में, तो ऐसे ही करते करते पंद्रह बीस लोग आ गए, ठीक है, सबने प्रणाम किया, बैठ गए।
जी।
मैं कहा भाई एक बात मेरे को बता दो, ये कुत्ते रखने के बाद तुम्हें क्या अच्छा लगा? अन्नू ऐसे ऐसे एक्सपीरियंस थे। कोई कहता मेरे पोता नहीं होता था, पोता हो गया। कोई कहता मेरे बेटे का काम नहीं चलता था, वो का हो गया। कोई कहता मेरा बेटा विदेश नहीं जा पाता था, विदेश चला गया। कोई कहता मेरे घर में बीमारी इतनी थी, वो खत्म हो गई। मतलब कि ऐसे ऐसे एक्सपीरियंस उन्होंने बताए। मेरा उस वक्त में रियलिटी में गर्व से सीना अपने आप ही चौड़ा होता है कि जो मॉडर्न साइंस कुछ भी बोलती रहे, क्योंकि वो अभी छोटी सी बच्ची है मॉडर्न साइंस, ये सच्चाई है, समझ गए ना। और हमारा ये विज्ञान इतना पुराना है कि ये वृद्ध हो चुका है, वृहद हो चुका है, बड़ा हो चुका है, समझ गए ना।
जी।
तो इसमें लिखी हुई एक एक बात सत्य है बेटा। जो भी इंसान आज भी अपने घर की पहली रोटी, आप देखिए जब भी पहली रोटी बनेगी ना बेटा, वो कभी प्रॉपर रोटी नहीं होती, उसमें कच्चा पक्कापन होता ही होता है पहली रोटी में।
हाँ जी।
वो कईयों ज्यादातर को खानी अच्छी भी नहीं लगती है ना। वो वाली जो रोटी है ना, पहली रोटी, वो आधी गाय के लिए, आधी से आधी कुत्ते के लिए और आधी से आधी कौए के लिए निकालनी बेहद जरूरी है। उसका मैं लॉजिक भी समझाता हूँ। हाँ, पहली रोटी तुम्हें जितना रुपया पैसा, ऐश्वर्य, बच्चों के सुख, शारीरिक स्वास्थ्य है बेटा, ये सूर्य चंद्र मंगल बृहस्पति नहीं देते, ये देते हैं पापी ग्रह।
पहली पहली रोटी।
पापी ग्रह कौन से? शुक्र, राहु, केतु, शनि, ये होते हैं पापी ग्रह जो तुम्हें सुख देते हैं, ठीक है। इनके अगर जानवरों को खुश कर दिया तुमने तो ये ग्रह अपने आप सीधे हो जाते हैं और तुम्हारी जिंदगी में से मैक्सिमम बाधाएं हटा देते। आज भी मेरे पास मेरे लाखों लाख क्लाइंट ऐसे हैं बेटा जिनके घर में पहली रोटी ये निकाली ही निकाली जाती है, और स्पेशली तौर पे सेम डे में आधी गाय को, आधी से आधी कुत्ते को और आधी से आधी कौए को डाली जाती है। ऐसा नहीं कि एक महीने की रोटी पहले इकट्ठी करके रख ली और बाद में दे दी, उसका कोई बेनिफिट नहीं है। डेली की डेली ये पचानी होती। ये करके देखो बेटा, एक साल लगेगा, एक साल के अंदर किसी उपाय की जरूरत नहीं रह जाएगी और देखना कैसे घर में भर भर के सुख आते हैं। पापी ग्रहों को अच्छा कर लिया, समझ लो जिंदगी अच्छी कर ली। तो आजमा के देखो कैसे कैसे सुख मिलते हैं।
गुरुदेव ये सुबह से करना होता है, सुबह की पहली रोटी है, क्योंकि मैं मैं सबसे पहले ये शुरू करूँगी।
<laughs> ये बात सच है, सुबह की पहली रोटी बेटा ये निकालनी होती है, ठीक है।
ठीक है, तो चलिए गुरुदेव मैं तो ये ज़रूर शुरू करूँगी।
हाँ
और एक पिंकी जी हैं इटावा से, उनसे बात कर लेते हैं।
बेशक।
हेलो हेलो जी पिंकी जी।
हेलो हेलो हाँ जी।
जी पिंकी जी, आप हमें सुन, हाँ जी,
हाँ जी।
आप अपने बारे में जानना चाहती हैं?
नहीं, मैं अपने बेटे के बारे में जानना चाहती हूँ।
जी, उनका नाम और उनकी डेट ऑफ बर्थ आप हमें बता दें।
बेटा का नाम है अनिरुद्ध अरोड़ा और डेट ऑफ बर्थ है तेरह मई 1991,
अनिरुद्ध जी।
समय छः बज के पंद्रह मिनट सुबह के।
जन्म स्थान?
जन्म स्थान इटावा।
इटावा जी। क्या क्वेश्चन है आपका?
मेरा बेटे का अभी इस सत्ता अट्ठाईस नवंबर को एक्सीडेंट हो गया था, तो उसकी लेफ्ट टांग टूट गई है और अभी भी उसका कोई काम नहीं सेट हो पा रहा। वो बिजनेस उस काम खोलना चाह रहा है बिल्डिंग मटेरियल का, गिट्टी वगैरह का, तो मैं वो पता करना चाह रही हूँ गुरु जी से।
अच्छा हाँ, मेरे पहले मेरे को ये बात बताओ कि ये अकेला है या ये तीन भाई हैं?
जी।
मैं पूछ रहा हूं बेटा तुमसे, मैं
हेलो
जी आप
तुम
जी
गुरुदेव की बातें ज़रा, गुरुदेव आपसे बात करना चाह रहे हैं, उनकी बातों को आप सुनिए।
मैं कह रहा हूं ये अकेला लड़का है या ये तीन भाई हैं?
जी। एक अकेला बेटा है गुरुजी।
ठीक है। दूसरा, तुम्हारे खानदान के अंदर किसी को सांस की, टीबी की या पैरालाइज की कोई दिक्कत रही?
गुरुजी मेरे ससुर को पैरालाइज हुआ था और मेरे को भी टीबी हो चुकी है और बेटे को भी टीबी हो चुकी है।
हाँ। और जो तुम्हारा घर है वो घर रोड के लेवल से नीचे है क्या?
गुरुजी पहले तो ऊपर था, हम अपने घर में नहीं रह रहे हैं, पर हम जो हमारा अपना पुश्तैनी मकान है पहले रोड के ऊपर मतलब ऊंचा था, पर अब बिल्कुल नीचे हो गए क्योंकि सड़क ऊंची हो गई है।
हाँ हाँ, यही रीजन तुम्हारे बेटे के जीवन की खराबियों का है। और सिर्फ इतना ही नहीं, इसके ठीक है कमर पाँव के ऊपर तो चोट आ गई, अब ये कड़वा भी बहुत हो जाएगा, इसके विचार भी आप लोगों के साथ मिलने में तकलीफ आएगी, ये हर माहौल के अंदर कमियां निकाल के अपने पाँव पे खुद कुल्हाड़ी मार जाएगा। और जब भी मकान बनाओगे, रेनोवेशन करोगे, थोड़ी सी तोड़फोड़ होगी, कोर्ट कचहरी या हॉस्पिटल में जाने के योग खुल जाएंगे। समझ गए बेटा? ये योग ही ऐसा है, काफी बुरा है, इसको इमीडिएटली ठीक करना बहुत जरूरी है। और ये तो समय ही केतु का चल रहा है बेटा, जो कमर पांव पेशाब वाली जगह की तकलीफें देता है। इसके अंदर तो स्लिप डिस्क भी मैंने देखी है और ये भी देखा है कि बाद में जिंदगी भर में आदमी खड़े होने के लिए भी कई बार मोहताज हो जाता है, ऐसे हालात बनते हैं। इसलिए इसे इमीडिएटली कंट्रोल कर। उपाय है सात तरह के फल सात तरह के दूध में धोकर उनको वीरान जमीन में दबाना। ये हमारे कॉल सेंटर से तुम पता कर लेना ये कैसे होगा, ठीक है, ये चीज। दूसरा, तरतालीस दिन लगातार एक नारियल दस साबुन बादाम लेकर के किसी को गरीब को दान में दो या जल प्रवाह करो, ये दूसरा उपाय। और तीसरा, तरतालीस दिन 1200 ग्राम चावल को दूध का छींटा मार के वो जल प्रवाह करो। काला सफेद कंबल हर महीने इसके सर से पांव तक घुमा करके मंदिर के अंदर दो। कान छेदन करवा के इसके यहां सोना धारण करो और हर साल तरतालीस दिन तीन किलो का दान करो। इतना कर, तेरा बेटा बिल्कुल ठीक हो जाएगा। लेकिन अब फाइनल बात पे आते हैं। अगर तुम इस मकान में रहती रही जिसका ग्राउंड फ्लोर, तुम तो बेशक ऊपर के फ्लोर पे रहते हो, लेकिन ग्राउंड फ्लोर अगर रोड के लेवल से नीचे है, इस घर में रहते हुए आप लोग संपूर्ण तरह से सुखी हो जाए और हर कोशिश आपकी कामयाब हो, ऐसा कभी नहीं होगा। तो इसीलिए अगर हो सके तो बेटा भले ही किराए पे जाना पड़े, इस मकान को छोड़ दो और वो अच्छा रहेगा। और इसे जल्दी से जल्दी या तो तोड़ के बना लो, नहीं तो बेटा इसको गिरा के बाद में बेच दो, समझ गए, और दूसरा बना लेना। क्योंकि ये मकान तुम जितना ज्यादा सोचोगे कि नहीं और लंबा और लंबा, थोड़ी देर और रुकते हैं, थोड़ी देर और लगते हैं, बेटा वो थोड़ी देर और रुकने के अंदर तुम्हारी समृद्धि और घटती चली जाएगी। और वो ऐसा भी हो सकता है कि इस लायक हो जाए कि बाद में किराए पे जाने के लायक ना हो। तो इसलिए इसको छोड़ना बहुत बड़ी अकलमंदी है और जल्दी से जल्दी छोड़ना बेइंतहा अकलमंदी है। तो ये काम जरूर करना, नहीं तो बेटा तुम्हारा मकान छुड़वा के मुझे कुछ नहीं मिलना। लेकिन ये हो गया और तुम कामयाब हो गए तो सारी जिंदगी के लिए बेटा मेरे मुरीद बन के रह जाओगे। तो मैं ये चाहता ही यही हूं कि मुरीद बनो समझ गए, और बदकिस्मती ना जियो, ठीक है। खुश है दादा।
जिन दर्शकों की हम फ़ोन कॉल्स नहीं ले पाए हैं उन्हें घबराने की ज़रूरत नहीं है। वो हमारी वेबसाइट astroscience.com पर जाएं, यहाँ अपनी date of birth, time of birth और प्लेस ऑफ बर्थ डालें और अपनी प्रिडिक्शन को अच्छे से पढ़ें। हर एक पैराग्राफ को आपको अच्छे से पढ़ना है और जो भी इस समय आपकी सबसे बड़ी समस्या चली आ रही है उसे आप कॉपी कर लें और पेस्ट कर दें हमारे फेसबुक के इनबॉक्स में। यहाँ आप अपना नंबर और date of birth, time of birth और प्लेस ऑफ बर्थ ज़रूर शेयर करें। तो दर्शकों, आज के लिए बस इतना ही, लेकिन जाते जाते गुरुदेव आप हमारे तमाम दर्शकों को आज क्या गुरु मंत्र देना चाहेंगे?
आज का गुरु मंत्र बहुत बड़ा बेटा, और वो ये है कि आपने देखा होगा बहुत सारी दुनिया ऐसी है जिनके घर के पुत्र तो सुखी रह लेते, पुत्रियां सुखी नहीं रहती।
जी।
कभी उनकी शादी के बाद तकलीफ है, कभी स्वास्थ्य की तकलीफ है, कभी और मुसीबत, कभी कोई मुसीबत, पुत्रियों को तकलीफ लगी ही रहती है। ये एक स्पेशल लॉजिक है, जो इस लॉजिक की बात तो हम फिर कभी करेंगे क्योंकि बहुत बड़ा लॉजिक है। इसका उपाय दे रहा हूं बेटा, और वो आज से ही करके देखे और एक साल के अंदर अंदर क्या फल मिलता है वो देखिएगा। और वो ये है, आपने देखा होगा आजकल छोटे छोटे एक झरने मिलते हैं, वो जो घर के अंदर ही वो लाइट से लगा देते हैं तो वो चलते रहते हैं, बहते रहते हैं, सारा दिन पानी की आवाज़ आती रहती है, गिरते रहते हैं, तरह तरह के मिलते हैं बुद्धा जी के और के जगह।
हाँ जी, हाँ जी।
वो वाला झरना अपने घर के मध्य, यानी कि जो तुम्हारा सेंटर है उस तरफ में, नॉर्थ दिशा की तरफ में उसको आप रख दो। घर के सेंटर में नॉर्थ दिशा की तरफ की जो दीवार है उसके साथ लगा के रख दो और उसे 24 घंटे चालू रखो बेटा, और एक साल तक चालू ही रखना उसे, और पानी और उसके अंदर बदलते रहना। देखना बेटियों के दुख कैसे भागेंगे और सुख चल चल करके आपकी बेटियों के नसीब पे आएंगे। करके देखिएगा, जरूर बताना बेटा। <laughs>
तो चलिए दर्शकों, हमारे साथ जुड़ने के लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। तो आज के लिए बस इतना ही। तो गुरुदेव, हमेशा की तरह आज भी आपने अपना कीमती समय हमें दिया, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। जय माता दी।
माता रानी सबको सुखी रखे, खुशियां बख्शे और तंदुरुस्ती दे। जय माता की। सोचिए एक ऐसी दुनिया जहां दुखों का एक अंश भी आपको छू ना पाए, राहों में आपकी एक भी कांटा ना हो। ऐसी दुनिया जहां पैसे की तंगी ना झेलने को मिले और जीवन साथी का सच्चा प्यार मिले। भविष्य की हर मुश्किल का आभास आपको पहले से ही हो जाए। हाँ, ऐसी एक दुनिया मैं आपके हाथों में देना चाहता हूं, बस एक क्लिक पर।
जानिए अपना पूरा जीवन बिल्कुल फ्री astroscience.com पर।
जिंदगी की मुश्किलें और मुश्किलों के कई कारण कभी हम समझ नहीं पाए तो कभी परेशानियों का सिलसिला खत्म ही नहीं हुआ। इसलिए हर क्षेत्र में कामयाबी पाने के लिए आज ही जीडी वशिष्ठ ज्योतिष संस्थान से संपर्क करें।